सबसे पहले जितने भी सारे शिक्षक हैं एक चैन की साँसें ली, क्योंकि यहाँ पर मोदी की और शिक्षकों की सपने जो साकार हो चुके हैं, सपने जो सच हो चुके हैं, अभी चैन की सांस लेने की वक्त है। इसीलिए एक लंबी सांस लें, एक गहरी साँसें लें और यहाँ पर जानेंगे कौन से सपने, किस प्रकार के सपने, पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में देंगे, अंतिम तक देखना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद लगे तो लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना दोस्तों के साथ, ताकि उनके पास भी इसका इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और वे सभी भी एक चैन की साँसें ले सके। तो क्या आपने एक चैन की साँसें लिए या नहीं लिए, नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो चलते हैं टॉपिक्स की ओर, जैसे कि मोदी सरकार और शिक्षकों के सपने साकार हो चुके हैं। आइए पूरी जानकारी देखते हैं, पूरी डिटेल्स में समझते हैं, वन बाय वन करके समझते हैं कि किस प्रकार के सपने हैं। जैसे कि स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे होंगे, यहाँ पर 12 लाख से अधिक शिक्षकों शिक्षकों का पूरा हुआ प्रशिक्षण। बिल्कुल भी यहाँ पर यहाँ पर आपने देखे कि किस प्रकार से 12 से लाख शिक्षकों की साँसें पूरी के पूरी अच्छी तरह से चैन की साँसें ले चुके हैं, क्योंकि काफ़ी मकसद करने के बाद, काफ़ी दिक्कतें करने के बाद, तरह तरह के समस्या पिछले दो साल से आप सभी झेले। इस सभी आप सभी जानते हैं कि कितने कठिनाई से, कितने दिक्कतों से आपने इस कोर्स को कंप्लीट किए हैं, जो कि यहाँ पर डिटेल से समझने वाले हैं। आइए जानते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो है क्या चीज़ लिखे गए हैं, पूरी डिटेल्स में वन बाय वन करके यहाँ पर चर्चा करेंगे। जागरण ब्यूरो से न्यू दिल्ली से यह खबर निकल के आ रहे हैं। लिखे गए स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता को मजबूत बनाने में जुटी सरकार ने स्कूलों में पढ़ा रहे अप्रशिक्षित शिक्षकों के प्रशिक्षण का एक बड़ा लक्ष्य हासिल किया है। मतलब एक सपना जो थे देश भर के, वो सपने क्या हो चुके हैं, सच हो चुके हैं, सपने साकार हो चुके हैं। देश भर के स्कूलों में पढ़ा रहे ऐसे 12 लाख से अधिक शिक्षकों को 18 महीने के तय समय में प्रशिक्षित के प्रशिक्षित किया गया है। हालांकि बारहवीं में 50% से कम अंक होने के चलते तकरीबन 2 लाख शिक्षकों का रिजल्ट रोक लिया गया है। नीचे कमेंट लिखकर बताएं, क्या आपका भी ट्वेल्थ में 50% से कम थे, क्या आपका भी रिजल्ट जो है कम, आपका भी रिजल्ट जो है रोक दिए गए? अगर रोक दिए गए तो इसके सोल्यूशन किस प्रकार से करेंगे, नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर से ज़रूर बताइए आप हमें किस प्रकार से अगर आपको करने हैं तो नीचे कमेंट लिखिए, ताकि हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आप इसकी सॉल्यूशन को जान सकते हैं। इसके साथ ऐसे लिखे हैं कि 50% फीसदी से कम अंक होने के चलते तकरीबन दो लाख शिक्षकों का रिजल्ट रोक लिया गया। पूरी प्रशिक्षण प्रक्रिया में पश्चिमी बंगाल जैसे राज्यों का रवैया असहयोगपूर्ण रहा, जहां परीक्षा में गड़बड़ी की कोशिशें की गई और प्रश्न पत्र को सुनियोजित तरीके से तीन दिन पहले लीक कराया गया। मानव संसाधन विकास मंत्रालय से जुड़े राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्था NIOS के अध्यक्ष प्रोफेसर सी वी शर्मा ने बुधवार को शिक्षकों के प्रशिक्षण परिणाम की घोषणा करते हुए ये आरोप लगाया कि उन्होंने कहा कि शिक्षकों के प्रशिक्षण का यह कार्यक्रम देश भर में चलाया गया था, लेकिन पश्चिमी बंगाल की एकमात्र ऐसा राज्य है जहां उन्हें असहयोग का सामना करना पड़ा। जैसे कि आप सभी को पता है कि पश्चिम बंगाल में पेपर लीक हो गए थे, जिसके कारण प्रोफेसर सी वी शर्मा को भी काफ़ी दिक्कतें का सामना करने पड़े, वहां पर दोबारा से एग्जामिनेशन लेने पड़े। यही बात जो है यहाँ पर कहे जा रहे हैं। मेन पॉइंट का अगर हम लोग अग्रसित होते हैं तो लिखे गए हैं, NIOS के चेयरमैन का आरोप है कि पश्चिम बंगाल का रहा असहयोगपूर्ण रवैया, तकरीबन दो लाख स्कूली शिक्षकों का रिजल्ट रोक दिया गया है। यहाँ पर देखिए दो लाख स्कूली शिक्षकों का रिजल्ट यहाँ पर रोक दिया गया है। उन्होंने बताया कि परीक्षा से तीन दिन पहले पेपर लीक करके NIOS की साख को बिगाड़ने की कोशिश की गई। हालांकि जैसे ही उन्हें इसकी सूचना मिली, उन्होंने पूरी परीक्षा को रद्द किया और नए सिरे से परीक्षा कराई। दूसरी बार उन कुछ केंद्रों पर गड़बड़ी कराई गई, जिसके बाद फिर से कुछ केंद्रों पर परीक्षा रद्द करानी पड़ी। शिक्षकों के इस प्रशिक्षण में अकेले पश्चिम बंगाल से 1.57 लाख शिक्षकों ने हिस्सा लिया था। मालूम हो कि पश्चिम बंगाल के असहयोगपूर्ण रवैया का हालांकि यह कोई पहला मामला नहीं है। यहाँ पर देखें कि किस प्रकार से सी वी शर्मा जी को भी काफ़ी परेशानियां का सामना करने पड़ते हैं। आप सभी सोचते हैं कि सिर्फ शिक्षक ही परेशानियां का सामना करने पड़ते हैं, ऐसा बात नहीं है। जो मैनेजमेंट है उनको भी बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करने पड़ते हैं, क्योंकि आप तो अकेले अपने परीक्षा देते हैं, लेकिन सी वी शर्मा जी पूरा बारह लाख कैंडिडेटों को एक साथ देखते हैं। इसीलिए सभी के जिम्मेदारी अपनी अपनी जगह पर अलग-अलग होते हैं। इसीलिए ऐसे ना समझें कि उनके कोई पास उनके पास कोई जिम्मेदारी नहीं है, इसलिए सब अपनी अपनी जगह पर ठीक है। लेकिन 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 यहाँ पर बहुत ही खास बातें थे कि दो लाख शिक्षकों के रिजल्ट को यहाँ पर स्टॉप कर दिए गए हैं, रोक दिए गए हैं। तो इसकी सुधार, इसकी क्या सॉल्यूशन निकलेंगे, यदि आप जानना चाहते हैं दोस्तों तो वीडियो को जल्दी से यहाँ पर कमेंट बॉक्स पर भर दें, ताकि हम आपके पास एक कमेंट लिखकर बताएंगे कि किस प्रकार से एक वीडियो के माध्यम से बताएंगे किस प्रकार से इसको सॉल्यूशन कर सकते हैं। ये थे आप सभी के लिए बहुत ही एक अच्छी जानकारी थी। यह जानकारी कैसे लगी नीचे कमेंट लिखकर जरूर बताइए, क्योंकि आप सभी एक चैन की सांस लेने जा रहे हैं और बहुत सारे शिक्षक ले भी चुके होंगे। नीचे लिख कर कमेंट लिख कर जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद लगे लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों का शेयर करना कभी भी ना भूलें। फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ। इस प्रकार से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जरूर रख लें। Thanks for watching.